जाहिन दोस्तों गुर्कुल परवार में आपका स्वागत है जैसा कि आपको पता है कि अभी हाली में बैट की पर इच्छा हुई है बहुत कठिन पेपर बनाया गया था है ना बिल्कुल हटकिस लेवस था मतलब जो पिछले साल का पेपर था उससे बिल्कुल अलगी पेपर लड़के बहुत परिसान हैं उनका कहना है कि पेपर बहुत गंदा हुआ अच्छा नहीं हुआ यह सब चीज़ है परिसान होना लाजमी है क्योंकि हम लोग साल भर मेहनत करते हैं और पढ़ते हैं वो फिर भी एक्जाम में अगर वो कुशन ना पूछा जाए तो कितना खरा लड़के बहुत ज़्यादा परिसाने पेपर देखके बाकी पेपरों के लिए भी सोते हैं पता नहीं मेहनत कर रहे हैं आगे भी ऐसा ही पेपर आया तो क्या होगा एसा ठीक है वो चीज लेकिन अगर किसी के भी कुश्चन पचास कुश्चन अगर सही है तो पेपर अच्छा माना जाएगा है ना पचास के आसपास ही एवरेज स्कोर कर पाएं लड़के क्योंकि पेपर ही ऐसा है था देखिए एक बास समझे है हम लोगों का तैयारी करने का एक पैटर्न होता है एक रड़नीती होती हम लोग रड़नीती बनाते हैं और कैसे तैयारी करते हैं किसी भी करते है ऐसा तो है नहीं कि हौँ में तीर चलाएंगे है ना प्रण नीती के तहत एक तर तैयारी की जाती है लेकिन अगर पेपर ही ऐसा आजाएगा तो उसमें ना तो किसी student की गलती है उन ना भी किसी teacher की गलती है है ना जिस हिसाब से पिछली साल के पेपर दो साल आए थे उस हिसाब से तैयारी की गई थी और उसी इसाब से तैयारी करा ही गई तै और लड़का भी वही पड़ता है ना अब इससे भी फाइदा नहीं है कि बड़े बड़े टीचर ऐसे हैं जिनके पास बताने को यह भी नहीं है कि हमारे किलास से एक यह question आया है या दो question दो-चार question भी नहीं है कि वो बता सकें कि यह हमने पढ़ाया और आया है हमने आपके सामने एक छोटा सा प्रयास किया था कुछ ही वीडियो अभी मेरे वीडियो यूटूब पे पढ़े हैं लगबग 25-30 वीडियो के आसपास यूटूब पे पढ़े हैं उन्ही 25-30 वीडियो में हमारा पैट में कम से कम नहीं पच्ची-30 questioning मिले हैं सीधे बिलकुल सीधे सीधे 25-30 कुषं मिले हैं हर वीडियो का हर कुष्चन का screen shot लाना संबह नहीं था तो मैं कुछ कुष्चन थे जिनका मैं screenshot लेकर आया हूं जो आसानी से मिल गए आज से जो पहले की इस मलब जो हमारी लाष्ट कुष्ट है है 27 नंबर किलास उस किलास से दो कुछे गए और 22 नंबर किलास से चार से पांच कुछन सीधे सीधे एक किलास से पूछे गए यह बहुत बड़ी बात है क्योंकि पेपर बहुत बहुत अलग था बहुत कठिन था बहुत हटके था अगर पेपर पिछली साल की तरह आता तो हमने आप से पहले भी कहा था कि अगर पेपर ऐसा ही आता और जिस तरीके से हम लोग तैयारी और रणनी थी करते तो कम से कम 60% GS के कुश्चन 50-60% मेरे यह नहीं 30-35 किलासों में मिल जाते आपको देखने के लिए यह 25-30 किलास में कुछ कुष्चन हैं जो हमने आपको कराये हैं कुछी टाइम पहले हमने आपको कुश्चन कराया है यह देखिए आपको अगर दिख राओ तो मैं पढ़के बता देता क्योंकि स्क्रीन सोट है अभी पैट की परिक्षा में पूछा गया है यहां पर मराठा प्रमुख और उनके संबंदे छेत्र पूछे गए हैं सिंधिया होलकर गयकबार और भूशले तो अभी हमने कुछी टाइम पहले ज्यादा नहीं यह 22 नंबर किलास या साइध हो सकता ह है उससे पहले थी किलास है 22 नंबर की समय हमने किरा यहां चार हमने पांच हमनी और नेयृप इन सब हमने पांच दीए यहां पंछ को फिर मेरी पूछा एपकर देखिए और दिखा रहता हूं मैं आपको यहां पर देख़िए, यहां पर पूछा गया था, किस इस्थान पर, राणा-सांगा और और किसका बावर, बावर और राणा-सांगा के बीच में युद्ध हुआ था, तो यहां पर आंसर खानवा था, हमने अभी कुछ युद्ध पढायते, हल्दी गाटी का युद्ध, ख i dall 27 इसीए में हुआ था खानवाहं में हुआ था ना तो यह देखि worried आ को सना अपको दिखाता हूं मैं अब को ये देखिए पंब फिर तोंचा गया है खिस बंस से संबंदत है सेयद बंस देखिए यहां पर खिसर हां का बताया हमने सैयद बंस संबंस पूचा तोगलगवन्स है और देखिए आपको और पिश्ण दिखाता हूं पूरे पूरे जो सीधे सीधे पूछे गाई यह देखिए यह पिश्ण है समुद्र गुप्त का यह प्रयाग प्रिस्तस्ति अबलेग है ना अभी यह पूछा गया यह देखो हमने पढ़ाया था इलावाद इस्टम प्रयाग वर्जतस्ति और इसमें संस्कृत भासा भी दी गई देखिए यह देखिए हमने बताई थी इसकी भासा क्या है बेटा संस्कृत है ना और बाकी अबलेग भी बताए थे जूनागर महरौली हाती गुफा है ना यह सीधे सीधे पिश्ण हमारी परिक्षा ह किलास से इसको देखिए यह देखो इतना तराए लंदन में था हमारे पीश्ण में उन पर्केश्ण सीधा सीधा पूछा गया यह देखिए यह पूछा है कि पाकिस्तान की मांग को अमान ने कर दिया था तब हमने आपको बताया था की जो Caleb mission था Caleb mission यह जब भारत में आया था Caleb mission कब आया था 24 March 1946 को यह भारत में आया था लेकिन इसने क्या किया था कि पाकिस्ताण की мांग को अमान कर दिया था इसने कहा था कि पाकिस्ताण नाम का कोई देश नहीं बनेगा इसने इसको मानना इंकार कर दिया था तो इसके बिरोध में Muslim League ने 16 August 1946 को cabinet मैं ने पाकिस्तान की मांग को अमान कर दिया था इस बज़े से तो आगे देखिए ये देखिये पूछा है कि पंचायती राज 25 विवस्था राजस्तान की किस जिले से लागो हुई हमने यहоं पता आया है फंचायती- rij प्रणाली में श्रेणी बताएँ है तीन स्रेणिया है लाँ पंचाय छिथ पंचाय जिला पंचाय हमने यहां सन भी बताया है सन 1969 में राजस्थान की नागौर जले से है ना नागौर जले से और समिती कौन थी बलबंत राय महता सम्ती देखिए आप सेम सेम कुशन और देख से चलिए जल्दी जल्दी दिखाते जाएंगे फ्रिंटियर गांदी यहां पे पिशन पूछा था खुदाई खिदमतगार नामक संगठन की स्थापना किस ने कीती देखिए हमने बताया था यह पिशन था हमारा फ्रिंटियर गांदी किसे कहते हैं इन्हीं को सीमांत गांदी भी कहते हैं और अब्दुलगप्पर खान इन्हों ने 1930 में यह देखिए पिशन खुदाई पिरानवे हैं और तेतर है है ना यहां पर देखिए हमने तेतर माँ चौपतर माँ समयदान संसोधन बताया है है ना 1992 ना 1992 ना 1992 का सिर्फ एक ही ऑप्षन है ठीक है और ग्यारमी अंसूची 33 महलाओं को आरक्षण पिशन अमारा पिशन किया था कि महलाओं को पंचायत में आ यूटूबर जो सालों से पढ़ा रहे हैं उनके पास दिखाने के लिए चार कोश्चन नहीं है कि वो दिखा सके हैं कि यह हमारी किलास से आये हैं आप हमारी मात्र 25 वीडियो है 25 वीडियो चैनल पर पढ़ी है उनमें से आप पिशन देखिए कितने अच्छी और सीधे सीध रितू में तमिन नाडू के टटी प्रक्षेत्रों में बरसा किस मानसून के कारण होती है देखिए यहां हमने इस्टेक्चर बना के मैप से बताया था कि भारत में किस राज में पृत्यावर्ती मानसून से बरसा इसी को हमने कहा था बेटा ये इसको क्या कहते हैं लौटता वे मानसून से इस टेक्चर बनाके तमिंड नाडू का यह हमने आपको बताया था और देखिए और देखिया आगे सुराज पार्टी का गठन यह लास्ट वीडियो में यानि कि जिसने अगर पैट की परिच्छा देने से पहले एक दिन पहले उसी दिल साम को वीडियो आई थ यह वाली किलाश डाली थी हमने सुराज पार्टी का गठन पूछ रहा था किस ने किया था यहां पर देखो यहां हमने बताया था कि सुराज पार्टी क्योंकि बारे में पूछा गया था तो देखो हमने बताया था 1923 में चित्रण्यंदास और मौतिलाल नहरू चित्रण्य पार्टी की है ना कब की थी हमने यहां पे बताया है 1923 में करी थी अध्यक्ष कौन था और महासच्चिप कौन था पूरा पेपर कुशन देखिए आप 25-30 क्लास से अगर इतने कुश्चन मिल रहे हैं तो बहुत बड़ी चीज है हम आप से पहले भी कहते हैं कि हम जो पेपर मे कुश्चन लेके आते हैं सारे कुश्चन आय हुए होते हैं और ऐसे कुश्चन होते हैं जो बार बार परिक्षा में पूछे जाते हैं और पूछे भी जाएंगे आगे भी ध्यान दखिएगा है ना आगे देखिए और देखिए यह देखिए यह देखिए यह एक दिन पहल का नाम बताना है जिसके अधकार छित में अन्नमान और निकोबार दीव समू आता है और हमने अभी दो दिन पहले आपको पिष्ण कराया था देखो पिष्ण कराया था कि भारत में इस्थापित पहला उच्छ नियाले कौन सा है तो देखिए हमने डेट भी बताई यह कलकत्त सबसे पहले स्थापित हुआ था एक जुलाई उन्नी सो बाशट को है ना इसके बाद बासटाई में तीन नियाले की स्थापना हुई मद्रास की वांबे की इसकी चौदा अगस्त को इसकी पंदरा अगस्त को बासट में मद्रास उच्छ नियाले में तविल नाडू और ऑर गुए पूचा जाता है और यहाँ पर पूचा जाता है अंऍने गख़ए कहा था कि यह कुष्षन बहुत पूचाजाता है कि अढ़न निकुष्ट दीप समूग का मुख्याल है कहा है पूखता हम इस पर आइलाइट भी गिया था इस पर प्रिश्षा में देखो और जाए अनुषेद पचत्ता रहे देखिए और देखो और देखो प्रितिक बर्स कौन सा यह देखो उर्जा संग्ठन यह भी कराया आप जल्दी जल्दी देखते जाए ऐए गॉल edzie one ढॉल झ्य आट श्बाएं मलेरिया मलेरिया की दव दो नगें पर से यह भी कराया है अन्तरास्टिяться प्रक्राष्ट कि स्मुद्र संगठन को मुख्याल यह हैunt में कराया है ये देखो नीती निर्देसक्तत तो हमने आपको हमेशा ये पर Panic crown a practice set में यह पिसरτα के बारे में तो हमने इसको बताया है ये 36 से 50 तक है और आयरलेंड के संभणान से लिए गए कितना बढ़ कार बाएंध ये देखिए 23 अश्मबर 1946 को उद्देश किस ने किया था जबालाल नहरु ने किया था उद्देश पृत्दाओ और देखिए अगला पिश्ण देखिए 1942 में क्रिफ्स मिसण आया था इसमें कौन था ये ये था क्रिफ्स है न यह 242 वाला भी पूछा गया था ये देखिए क्रिप स्मिस्थन और देखो निमरीखित में हर्सवर्धन की हम पहली राध्दानी कितनी बार बताया ये था निस्वर्थ तूरती पहली राध्दानी ना ये देखी है यह देखिए और पिश्ण देखो केंदरी भासा देखे केंदरी भारती भासा संस्थान यह भी हमने आपको बताया कई बार पढ़ाया है कहां पर यह करनाटक में न मैसूर यह देखिए ये भी पिष्ण पढायाइं है देखो राष्ट में गिसमीऩ clearly कराया मतलब इसमें सम्पेंति का बिचार के सम्पेंस का बिचार या था ये भी ह कराया है ये देखिए भारती राष्टी और मुसलिम भीकलिग के भी समझवता हुआ था का हुए था लखनौ में 1916 प्रफ़पति निर्वाचन मंदल में कौन भाग नहीं लेते विटा राज की विधान परसत के सदस से भाग नहीं लेते क्यों नहीं लेते ये भी बताया था इसलिए नहीं लेते क्योंकि बिधान परसद हर राज्य में नहीं है केवल कितने राज्यों में है पिटा बताया है साथ छे राज्यों में बताया है पहले साथ में थी अब केवल साथ छे राज्यों में पहले साथ में थी इसलिए हमने उनके नाम भी लखेते कि कौन कौन से छहराज़ों में बिधान परसद है ये देखिए गदर पार्टी का मुख्याल है कितनी बार बताए गदर पार्टी के संस्थापक लाला लाजपत रहे हैं ना और इनका मुख्याल है कहां था सेंट फ्रांसिंस को में था अम हमाँ आपके सामने लेकर आये हैं आप बताए ये 25 क्लास मात्र 25 क्लास में आपको अगर 25 से 30 कोस्टन मिल गए वहां पर आपको 25-30 क्लास में 25-30 कोस्टन मिल गए तो ये बड़ी चीज है आप हम फिर आप से कह रहे हैं अगर यूपी पुलिस या यूपी ऐसा या कोई भी एक्जाम की तयारी कर रहे हैं आप और आपके एक्जाम में जी के जी एस पूछा जाना है तो आप हम से जुड़िए हम आपको प्रेक्टिस सेट करवाएंगे और पेपर अगर अपने पुराने पैटर्न पे आया तो 50-60 क्लास में जोड़ सकते हैं बाकी इस वीडियो को देखिएगा ज्यादा ज्यादा सेयर करिएगा ठीक है जहन